सब्सक्राइब कीजिए ध्येय आई चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा ध्येय IAS team की ओर से आपका स्वागत करता हूं Dhyeya TV पर। हम बात करेंगे डेली करंट अफेयर्स के अपने प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। आज के वीडियो में मैं तीन टॉपिक डिस्कस कर रहा हूं। पहला जो टॉपिक है इसमें हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश के लुहरी पावर प्रोजेक्ट पर और समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर ये प्रोजेक्ट कहां बनाया जा रहा है, क्यों इसका विरोध किया जा रहा है और यहां से जुड़ी हुई पर्यावरणीय चिंताएं और मुद्दे क्या हैं। वहीं जो दूसरी खबर है उसमें हम बात करेंगे गोवा में हो रहे विरोध प्रदर्शन पर और समझने का प्रयास करेंगे कि गोवा में कुछ लोग क्यों रात में रेलवे ट्रैक पर बैठकर वहां विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, क्यों वहां के लोग यह चाहते हैं कि उनका जो स्टेट है, राज्य है, वह कोल स्टेट अर्थात कोयले वाला राज्य ना बन जाए। तो समझने का प्रयास करेंगे आखिर पूरा मुद्दा है क्या। वहीं जो तीसरी खबर है उसमें हम बात करेंगे ऑस्ट्रिया में किए गए आतंकी अटैक पर। तो आइए इन्हीं तीनों खबरों को एक एक करके विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे लुहरी पावर प्रोजेक्ट पर। थोड़ा सा मैप का सहारा लेते हैं जिससे टॉपिक पर हमारी कमांड थोड़ा मजबूत हो सके। अब देखिए आपके स्क्रीन पर कुछ मैप दिखाए गए हैं। यहाँ पर मैं आपसे गुजारिश करूंगा थोड़ा सा आप वीडियो की क्वालिटी को बढ़ा लीजिएगा जिससे इमेज जो है कि ज़्यादा क्लियर थोड़ा दिखाई देगा। अब देखिए जो आपकी स्क्रीन पर मैप है इसको अगर आप देख रहे हैं तो आपको पता चलेगा कि यह वाला जो क्षेत्र है यह आपका एक यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, जिसका नाम है लद्दाख। उसके बाद यहाँ पर देखिए है जम्मू कश्मीर है और इसको थोड़ा सा हम बड़ा कर लेते हैं तो चीज़ें थोड़ा सा और आपको साफ दिखाई दे सकती हैं। और ये है आपका हिमाचल प्रदेश। अगर आप ये देख पा रहे होंगे तो इससे आपको पता चल रहा होगा जो हिमाचल प्रदेश की जो लोकेशन है वह लोकेशन क्या है, वह उन क्षेत्रों में है जहां पर हिमालय जो रेंज है उसका विस्तार आपको खासकर ज़्यादा चौड़ा दिखाई देगा। अगर आप यहाँ पर इसको देख पा रहे होंगे तो ये आपका हिमालय रेंज का एक विस्तार दिखाई देगा और यहाँ पर जो हिमालय रेंज का विस्तार है वह ठीक ठाक है, ऊंचाई भी काफ़ी पर्याप्त आपको दिखाई देगी। इसके बाद थोड़ा सा अब हम हिमाचल प्रदेश का जो मैप है उसको देख लेते हैं। ये देखिए आपके स्क्रीन पर हिमाचल प्रदेश का मैप है। इसको अगर आप देख पा रहे होंगे तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा जम्मू कश्मीर, यहाँ पर आपको लद्दाख दिखाई देगा, यहाँ पर चाइना का हिस्सा दिखाई देगा जो तिब्बत पर उसने कब्जा कर रखा है वह क्षेत्र, यहाँ पर आपको दिखाई देगा उत्तराखंड, यहाँ पर उत्तर प्रदेश, हरियाणा और ये पंजाब वाला क्षेत्र दिखाई देगा। अगर आप इसके राज्यों को, राज्य के जिलों को देखने का प्रयास करेंगे तो ये आपको एक शिमला एक जिला दिखाई देगा, ये आपको कुल्लू दिखाई देगा। तो जो भी हमारा पूरा टॉपिक है वह जुड़ा हुआ है यहाँ से, तो इसलिए ये जो मैप है इसको हमें थोड़ा समझना जरूरी है। लेकिन फिर से मैं आपसे कहूँगा कि ये जो आप नॉर्थ इंडिया का जो मैप देख पा रहे हैं, इस मैप को थोड़ा सा जो भी हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उससे हर चीज़ को इंटरलिंक करने का प्रयास करिएगा। अर्थात यहाँ पर जो टेम्परेचर मिलता है, यहाँ पर जो माउंटेन्स है और माउंटेन पर जो ग्लेशियर पाए जाते हैं, उन ग्लेशियर से जो नदियाँ निकलती हैं और जब नदियाँ निकलती हैं अगर उस पर बांध बनाया जाता है तो किस प्रकार की पर्यावरणीय चिंताएँ आपने पढ़ी हैं उनको थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है, जिससे टॉपिक पर आप अपनी जो कमांड है वह मजबूत कर पाएंगे। अब हम बात करते हैं टेक्स्ट के माध्यम से। हिमाचल प्रदेश उत्तर पश्चिम भारत में स्थित एक महत्वपूर्ण राज्य है जिसका जो क्षेत्रफल है लगभग इतना है। और हिमाचल का जो शाब्दिक अर्थ होता है वह होता है बर्फीले पहाड़ों के प्रदेश से। अर्थात जब आप शब्द यूज करते हैं हिमाचल तो इसका मतलब यह है कि आप एक ऐसे प्रदेश की बात कर रहे हैं जहां के जो पहाड़ हैं वह बर्फीले हैं, और जब बर्फीले हैं तो इसी के कारण यहाँ से नदियां क्या होंगी, ज़्यादा निकलेंगी। इस राज्य को देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है। इसकी सीमाएं जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, चंडीगढ़ और पंजाब से तो लगती ही हैं, और साथ ही में जैसा कि हमने दिखाया तिब्बत का जो क्षेत्र जो जिस पर अभी चीन का कब्जा है तो चीन से भी लगती हैं। अठारह सौ सत्तावन तक यह जो राज्य था महाराजा रणजीत सिंह के शासन में रहा। 1950 में इसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया और 1971 में हिमाचल प्रदेश राज्य अधिनियम 1971 के अंतर्गत इसे 25 जनवरी 1971 को भारत का 18वां जो राज्य बना दिया गया। बर्फीले क्षेत्रों से संपन्न इसके जो पहाड़ी भाग हैं यहाँ से कई नदियों का उद्गम होता है और इन नदियों से क्या किया जाता है, बिजली का उत्पादन किया जाता है। बिजली का उत्पादन करके यह बिजली जो है कि आपके दिल्ली, पंजाब और राजस्थान को बेची जाती है और इससे इस राज्य को काफ़ी जो है कि फ़ायदा होता है। इस राज्य की जो अर्थव्यवस्था है वह तीन सेक्टर्स पर डिपेंड है। पहला है हाइड्रो प्रोजेक्ट जिसका जिक्र हमने यहाँ पर किया, दूसरा है पर्यटन और तीसरा है कृषि। अर्थात यहाँ पर जो हाइड्रो प्रोजेक्ट्स है यह कोई पहला प्रोजेक्ट्स नहीं है, बहुत बड़े प्रोजेक्ट्स पहले से कई प्रोजेक्ट्स यहाँ पर चल रहे हैं जिनका जिक्र मैं आपको करूंगा, आगे बताऊंगा प्रोजेक्ट्स के नाम। और अगर यहाँ पर अगर जो हाइड्रो प्रोजेक्ट्स है इसको हटा दिया जाए तो इसकी अर्थव्यवस्था पर काफ़ी निगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। हिमाचल प्रदेश जैसा कि हमने बताया कि ये पर्वतीय क्षेत्र है, हिमालय पर्वतीय क्षेत्र में स्थित है और यहाँ पर हिमालय की तीनों श्रेणियां आपको देखने को मिलेंगी, ग्रेटर, मिडिल और जो है कि शिवालिक। जो मिडिल हिमालय है, जो लघु हिमालय है, उसको यहाँ पर हिमाचल प्रदेश में इसको धौलाधर के नाम से जाना जाता है। और लघु हिमालय के कई जो क्षेत्र हैं वह पर्यटन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है, आज से नहीं ब्रिटिश काल से ही। तो आपको बताना है कि लघु हिमालय में हिमाचल प्रदेश के कौन से ऐसे जिले हैं जो पर्यटन के अर्थात टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। हिमाचल प्रदेश की जो अवस्थिति है और जो उसका भूगोल है अर्थात उसकी जो ज्योग्राफी है उसके वजह से यहाँ की जो जलवायु पाई जाती है वह काफ़ी उसमें विविधता देखने को मिलती है। एक तरफ यहाँ पर बर्फ गिरती है तो दूसरी तरफ यहाँ पर गर्मी भी पड़ती है। कहीं यहाँ आपने सुना होगा और पढ़ा भी होगा कि यहाँ पर गर्म जल के स्रोत हैं, अर्थात हॉट स्प्रिंग्स हैं, जहाँ से गर्म पानी निकलता रहता है। वहीं पर बहुत सी ऐसी जगहें हैं जहाँ पर बर्फ जमी रहती है और बर्फ जब जमी रहती है तो वहाँ का जो भूमि है, वहाँ का जो ग्राउंड वाटर है, आप समझ सकते हैं किस कंडीशन में होगा। यहाँ की जो प्रमुख नदियाँ हैं चिनाब, रावी, ब्यास, सतलुज और कालिंदी हैं। इसके अलावा भी अनेक यहाँ पर नदियाँ हैं। चूँकि यहाँ की जो नदियों को जल प्राप्त होता है यहाँ के बर्फ से प्राप्त होता है और इसी के वजह से यहाँ की नदियाँ क्या हैं, बारहमासी हैं, अर्थात साल भर तक उस पर लगभग पानी रहता है। आपने देखा होगा जो मैदानी क्षेत्रों की नदियाँ हैं वह गर्मी के महीनों में सूख जाती हैं और जब मानसून का समय आता है तो उसमें पानी ज़्यादा हो जाता है। कारण क्या है, उनके जो जल का स्रोत है वह मानसून पर भी डिपेंड है, लेकिन यहाँ पर जो नदियाँ, अधिकांश नदियों का संबंध किससे है, इन पहाड़ी क्षेत्रों से है और इसी के कारण यहाँ पर लगभग वर्ष भर जल रहता है। वर्ष भर जब जल रहता है तो जल की आपूर्ति तो जब बनी हुई है तो आप इस जल के माध्यम से क्या कर सकते हैं, हाइड्रो प्रोजेक्ट बना सकते हैं और इसी के कारण यह राज्य अधिक से अधिक हाइड्रो प्रोजेक्ट्स की ओर आगे बढ़ रहा है। दूसरा कारण यह भी है कि जब हाइड्रो प्रोजेक्ट्स बनाए जाते हैं तो देश को भी फायदा होता है, क्योंकि आप सोचिए अगर आपको 100 मेगावाट का क्या करना है, एक प्रोजेक्ट बनाना है, पावर प्लांट बनाना है, तो आपके पास दो विकल्प हैं, एक थर्मल पावर प्लांट बना लीजिए या फिर एक हाइड्रो प्रोजेक्ट बना लीजिए। थर्मल पावर प्लांट जब बनाएंगे तो आपको लिए, आपको इसके लिए चाहिए होगा कोयला, और कोयला जो है कि आप बाहर से लाएंगे या फिर अपने यहाँ से उत्पादन करेंगे। लेकिन सोचिए उससे क्या हो गया, पर्यावरणीय चुनौतियां कई प्रकार की आती हैं। जबकि जो हाइड्रो प्रोजेक्ट होते हैं उनसे जो कार्बन का इमिशन है, अर्थात ग्रीन हाउस गैसेस का जो इमिशन है, उत्सर्जन है, वो कम होता है और इसके वजह से ये पर्यावरण हितैषी मानी जाती है और इसी के कारण यह राज्य क्या करता है, हाइड्रो प्रोजेक्ट में लीड करता है। यहाँ की जो अधिकांश जो क्षेत्र हैं ऊबड़ खाबड़ हैं, बावजूद यहाँ पर जो कृषि कार्य है वो किया जाता है। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि 69% पॉपुलेशन यहाँ की कृषि पर निर्भर है। अब सब एक चीज़ समझिए कि अधिकांश क्षेत्र जो उबड़ खाबड़ है और जो समतल भूमि है उस पर कृषि होती है। अगर इस समतल भूमि ही किसी प्रोजेक्ट के हत्थे चढ़ जाए या किसी प्रोजेक्ट के अंदर आ जाए तो वहाँ के लोग क्या करेंगे, अपनी आजीविका के लिए संघर्ष जरूर करेंगे। तो यही कारण है कि आपने देखा होगा, चाहे उत्तराखंड को ले लीजिए, हिमाचल प्रदेश को ले लीजिए, जब भी कोई प्रोजेक्ट बनता है तो वहाँ पर कई प्रकार की समस्याएं आती हैं। पहली समस्या आती है कि जो हिमालय क्षेत्र है वो बहुत ज़्यादा स्थिर क्षेत्र नहीं है। हिमालय का आपको पता है अभी भी उत्थान हो रहा है और इसी कारण उत्थान वहाँ की जो चट्टानें हैं अभी नवीन चट्टानें हैं और नवीन चट्टानों पर जब आप बड़े बांध बनाते हैं तो कई प्रकार की पर्यावरणीय चिंताएं होती हैं।
दूसरा, जब यहाँ से लोगों का विस्थापन होगा तो विस्थापन करके वो कहाँ जाएं, उनके पास बहुत ज़्यादा विकल्प नहीं होता। तीसरा कि अगर यहाँ पे आप कोई हाइड्रो प्रोजेक्ट्स बनाते हैं और भविष्य में कोई भूकंप आता है तो क्या हो जाता है, क्रैक्स हो सकता है, तो जो नीचे के क्षेत्र हैं उनके लिए काफ़ी खतरा उत्पन्न हो सकता है। चौथा ये है कि जब नदियों को आप रोकते हैं तो चूंकि नदियां क्या करती रही हैं, यहाँ के क्षेत्रों को पानी उपलब्ध करा रही हैं, और जब आप रोक देते हैं तो दूसरे क्षेत्रों के लिए जो जल की आपूर्ति है वो प्रभावित होती है और जो कृषि के लिए उपलब्ध पानी है उसकी मात्रा घटती है और उससे पूरा राज्य क्या होता है, प्रभावित होता है। खैर, आगे इन सभी चीज़ों को, जितनी भी चीज़ें हैं इन सभी चीज़ों को आप जोड़ने का प्रयास करिएगा, मैं आपको रिमाइंड कराऊंगा। यहाँ पर जो बागवानी है वो है काफ़ी अच्छे तरीके से की जाती है, क्योंकि जो यहाँ की क्लाइमेट है वो बागवानी के लिए अच्छी है। यहाँ पर सेब, नाशपाती और जो है कि अन्य जो फल हैं वो आपका उत्पादन किया जाता है और बड़े स्तर पर इन फलों का उत्पादन किया जाता है और जिसके कारण यहाँ की जो अर्थव्यवस्था में इनका भी योगदान काफ़ी ज़्यादा है। शिमला, कुल्लू, मनाली, कुफरी, धर्मशाला, डलहौजी और चंबा घाटी यहाँ के प्रमुख पर्यटन स्थल हैं और यहाँ के आय के मुख्य स्रोत भी हैं। नया ये हुआ है कि बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में आर्थिक मामलों की जो कैबिनेट समिति है उसने क्या किया है, कुल्लू और शिमला की सीमा के पास सतलुज नदी पर बनने वाले लुहरी पावर प्रोजेक्ट के पहले चरण को अनुमति दे दी। तो ध्यान दीजिएगा कहाँ पर बनना है, कुल्लू और शिमला की सीमा के पास सतलुज नदी पर बनने वाला लुहरी पावर प्रोजेक्ट को अनुमति दी गई है। इसकी जो मैप है आप उसको देख लीजिए। तो हमने कहा शिमला और कुल्लू की सीमा पर, तो ये रहा आपका कुल्लू, ये रहा आपका शिमला और यहीं से एक नदी गुजरती है सतलुज और यहीं पर बनाया। तो देखिए इसकी जो लोकेशन है, अगर मैं एग्जैक्ट लोकेशन आपको समझाने का, दिखाने का प्रयास करूं तो ये आपका कुछ यहाँ पर यह प्रोजेक्ट बन। अब मैप में मैंने बड़ा बना दिया, इतना बड़ा नहीं है, लेकिन फिर भी इसकी जो लोकेशन है वो यहीं पर है। तो इसको जो है कि बनाने की अनुमति दे दी गई है, लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि इसके पहले चरण की अनुमति दी गई है। दरअसल यह जो आपका लुहरी पावर प्रोजेक्ट है यह तीन चरणों में बनना है, तो इसके पहले चरण की अनुमति दी गई है। यह जो प्रोजेक्ट बनेगा यह जो है कि यहाँ सीमा पर एक नीरत गांव है, और किसकी सीमा पर, कुल्लू और शिमला की जो यहाँ पे जो जिले हैं उनकी सीमा पर नीरथ गांव है, वहाँ पर ये इस प्रोजेक्ट को बनाया जाएगा। 1810 करोड़ रुपए का खर्च आएगा और दो सौ, 210 मेगावाट की क्या होगी, ये हाइड्रो प्रोजेक्ट होगी। 210 मेगावाट हाइड्रो प्रोजेक्ट का मतलब है कि इससे आने वाले समय में जो कार्बन उत्सर्जन है वो काफ़ी कम होगा, क्योंकि अगर आप इतना ही जो है कि बिजली का उत्पादन किसी थर्मल पावर प्लांट में करते तो काफ़ी ज़्यादा आपको कोयला जलाना पड़ता। इसे लगभग पाँच साल अर्थात 62 मंथ्स में क्या किया जाएगा, कंप्लीट करने का लक्ष्य रखा गया है। और इस परियोजना से सालाना जो है कि इतनी जो है कि मिलियन आपको यूनिट बिजली का उत्पादन हो सकेगा। इस परियोजना को सतलुज जल विद्युत निगम के द्वारा बनाया जा रहा है और बनाने के लिए एक मॉडल यूज किया गया है जिसको आप अगर आपने इन्वेस्टमेंट के मॉडल पढ़े होंगे तो उसमें एक मॉडल होता है, वो होता है बूम, अर्थात बिल्ड, ऑन, ऑपरेट और मेंटेन। आसान शब्दों में समझिए तो इस जो सतलुज जल विद्युत निगम है इसको क्या करना है, यहाँ पर इसको बिल्ड करना है अर्थात बनाना है, और साथ ही साथ इसको स्वामित्व अपने पास रखना है, ऑपरेट करना है अर्थात इसको संचालित भी करना है और मेंटेन भी करते रहना है। तो पूरी तरह से इसी के पास क्या होगा, यह प्रोजेक्ट होगा। और यह जो प्रोजेक्ट है तो अगर यह बन जाता है तो आने वाले समय में हिमाचल प्रदेश को कई प्रकार का फायदा होगा। हिमाचल प्रदेश को 10 वर्ष तक यहाँ पर ये, आ, एक हज़ार अट्ठावन करोड़ रुपए का जो है कि निःशुल्क बिजली इससे मिलेगी, अर्थात चूंकि इस राज्य में बनाया जा रहा है तो इस राज्य को भी आ, कुछ मिलेगा। तो एक तो यह है कि इससे जो भी रेवेन्यू होगा, आगे चलकर मैं बताऊंगा कि लगभग 25.5% रेवेन्यू इसके पास आएगा और साथ ही साथ 10 साल तक लगभग 1000 करोड़ रुपए का बिजली इसको निःशुल्क में दिया जाएगा। इस प्रोजेक्ट के लिए जो एमओयू अर्थात मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर हुआ था वो पिछले साल नवंबर में जो है कि पिछले साल नवंबर में एक जो है कि बैठक आयोजित हुई थी जिसका नाम है rising Himachal global investment meet, जो 2019 में हुई थी। तो उसी में इसको क्या किया गया, साइन किया गया था। आपको पता है कि इस प्रकार के जो इन्वेस्टर्स मीट होते हैं हर राज्य के द्वारा इस समय किया जा रहा है और उससे क्या होता है कि निवेश के लिए जो राज्य है उसको कई प्रकार के विकल्प मिलते हैं और उसी में इसके लिए एमओयू साइन किया गया था। इस परियोजना से इस राज्य को न सिर्फ आय का एक स्रोत मिलेगा अर्थात एक नया हाइड्रो प्रोजेक्ट मिलेगा, बल्कि लगभग 2000 लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार भी मिलेगा। इस प्रोजेक्ट के तहत 80 मीटर ऊंचा, लगभग जो है कि 225 मीटर लंबा और लगभग जो है कि 8 मीटर चौड़ा एक कंक्रीट का बांध, ग्रेविटी बांध बनाया जाएगा और लगभग इस 6 किलोमीटर का एक वाटर जलाशय बनेगा, लगभग 6 किलोमीटर का एक जलाशय बनेगा और इतना बड़ा जब जलाशय बनेगा आप समझ सकते हैं उसमें कितना बड़ा जल रोका जाएगा। इसके लिए नदी के प्रवाह को 10 मीटर के व्यास और पाँच सौ सड़सठ मीटर लंबे हॉर्स शू आकार की डाइवर्जन टनल के माध्यम से जोड़ा जाएगा। डाइवर्जन टनल का मतलब है कि जो पानी है उसको लाने के लिए यहाँ पर एक डाइवर्जन टनल बनाया जाएगा। कई बार आपने देखा हो पानी जो है कि क्या होता है, सीधे रास्ते से जा रहा होता है तो आप क्या करते हैं, नालियों के माध्यम से बना देते हैं। ठीक इसी प्रकार का कुछ यहाँ पर किया जाएगा। प्रोजेक्ट से जो प्रभावित परिवार होंगे उनको 10 साल तक प्रति माह 100 यूनिट बिजली मुफ्त दी जाएगी, अर्थात उनको बिजली पर जो खर्च आता है वो उनको बचाने का प्रयास किया जाए। लुहरी पावर प्रोजेक्ट के एक चरण में अर्थात पहले चरण में 210 मेगावाट की परियोजना के साथ दो अन्य चरण हैं जो आगे होंगे, वह होगा एक बनाया जाएगा 172 मेगावाट का और जो तीसरा चरण होगा उसमें बनाया जाएगा तीन सौ बयासी मेगावाट की परियोजना बनाई जाएगी। लेकिन पहले एक परियोजना कंप्लीट हो जाए, लगभग जिसको होने में पाँच साल का समय लगेगा।
ये जो परियोजना है लंबे समय से विवादों में रही है। इस पहले 38 किलोमीटर एक लंबी टनल बननी थी, लेकिन स्थानीय लोगों के विरोध और पर्यावरणीय विरोध के कारण इसे टालना पड़ा था। अर्थात यह कहा गया था कि इसको जो है कि नहीं बनाना चाहिए क्योंकि यहाँ के लोगों ने विरोध किया। उनका कहना था इससे क्या होगा, जब आप टनल बनाकर पानी को घुमाएंगे तो उससे क्या होगा, यहाँ का जो नदी का आगे का हिस्सा है वो बड़ा हिस्सा सूख जाएगा। और ये भी उनके द्वारा कहा गया था कि आने वाले समय में इससे क्या हो सकती हैं, कई प्रकार की पर्यावरणीय चुनौतियां। इसीलिए कहा गया है कि किसी भी टनल का निर्माण नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो मैंने आपको बताया वो रिजर्वायर बताया और इसमें ये कहा जा रहा है कि अब कोई टनल नहीं बनाए। आने वाले समय में देखा जाएगा कि आखिर और एक्चुअल में क्या होता है, लेकिन अभी तक घोषणा ऐसी है। ये जो परियोजना है पहले 700 से अधिक मेगावाट की बनाई जानी थी और एक ही चरण में बनाई जानी थी, लेकिन यहाँ के लोगों ने कहा कि चूंकि यहाँ जिस क्षेत्र में इसको बनाया जा रहा है वहाँ का जो जियो स्टैटिक्स है, भूस्थितिकी है, वह इतनी मजबूत नहीं है। दूसरा, यहाँ के जो लोकल लोग हैं, स्थानीय लोग हैं, वह इसका विरोध कर रहे थे। जैसे आपको यहाँ पर बताएं कि यहाँ पर जो 21 पंचायतें इससे क्या होंगी, प्रभावित होंगे। 21 पंचायतों के लोग जब इससे प्रभावित होंगे तो काफ़ी बड़ी जो संख्या में लोगों को यहाँ पर विस्थापन की भी समस्या ना आ सकती है। और साथ ही साथ जब इतने बड़े जलाशय बनाए जाएंगे, इतने बड़े प्रोजेक्ट बनाए जाएंगे, तो आसपास की भूमि में भी कई प्रकार के आधारभूत संरचनाएं बनाई जाती हैं और इसके वजह से काफ़ी क्षेत्र जो है क्या हो सकता है, जलमग्न हो सकता है, पेड़ों की कटाई करनी पड़ सकती है। बांध जो बनाया जाएगा तो उसके लिए क्या किया जाएगा, जो वहाँ के पर्वतों हैं, उन पर्वत पहाड़ हैं, उनको एक शेप दिया जाएगा। तो इसलिए काफ़ी इनका विरोध हो रहा था, इसलिए डिसाइड किया गया कि इसको तीन चरण में बनाया जाएगा। लेकिन जो पर्यावरणीय चिंताएं हैं वो अभी भी बनी है, खासकर हिमालय की स्टेटिक्स को लेकर। और ये कहा जा रहा है कि इतने बड़े प्रोजेक्ट्स, इतने बड़े बांध जब बनाए जा रहे हैं, अगर भविष्य में तेज गति का भूकंप आता है तो उसके लिए चुनौती उत्पन्न कर सकता है। हालांकि जो ग्रेविटी बांध बनाए, ये जो ग्रेविटी बांध का एग्जाम्पल है, तो जो ग्रेविटी बांध बनाए जाते हैं उनको इस तरह से बनाया जाता है जिससे वो ढाल के अनुसार अपने आप को समायोजित कर सके और साथ ही साथ अगर वहाँ पर किसी प्रकार की इस प्रकार भूकंप या कोई भी जियो स्टैटिक्स क्रिया होती है तो वो अपने आप को मेंटेन कर सके। लेकिन फिर भी पहाड़ी क्षेत्रों में ये चिंता बनी रहती है, खासकर तब जब लैंडस्लाइड वगैरह होता है और नदियां जब उफान पर होती हैं। तो कुल मिलाकर यहाँ से जो लोगों के विस्थापन का मुद्दा है, यहाँ के लोगों का जो चिंता है वो अभी भी बनी हुई है। लेकिन फिर भी अगर ये प्रोजेक्ट बन रहा है तो इससे राज्य को क्या होगा, जो भी आय होगी उसमें लगभग 25.5% राज्य को हिस्सा मिलेगा और इससे यहाँ की विकास की गति बढ़ेगी, लोगों को रोजगार मिलेगा। और साथ ही साथ जो यहाँ पर अधिक बिजली का उत्पादन होगा तो भविष्य में क्या होगा, जो यहाँ पर जो उद्योग हैं, यहाँ पर जो आवासीय क्षेत्र हैं, उनको अधिक बिजली मिल पाएगी। और चूंकि यह जो प्रोजेक्ट बनेगा इसके द्वारा उत्पन्न की जाने वाली तेरह प्रतिशत बिजली लगभग निःशुल्क मिलेगी, तो इससे क्या हो सकता है कि यहाँ के लोगों को कम यूनिट के दर पर क्या किया जा सकता है, बिजली दिया जा सकता है। तो आने वाले समय में देखना होगा कि आखिर ये प्रोजेक्ट आखिर बनना स्टार्ट हो पाता है कि कुछ चिंताएं रह जाती हैं। बाकी हिमाचल प्रदेश की कुछ प्रमुख जल विद्युत परियोजनाएं हैं जो कि आपके स्क्रीन पर लिखी हुई हैं, इनको थोड़ा सा देखिएगा। ये जितने भी नाम हैं ये सभी नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए मैंने यह सभी नाम लिख दिए हैं। तो एक बार जब भी हम प्री का पेपर देने जाएं तो इन सभी को देख लेंगे। तो इस बाकी जो सबसे बड़ी इस राज्य की परियोजना है वह है नाथपा झाकड़ी परियोजना, जो 1500 मेगावाट की है और राज्य की सबसे बड़ी परियोजना है। और जी ये आपके देखिए आठ परियोजना यहाँ तक हैं, बाकी ये परियोजनाओं का नाम लिखा हुआ है, इनको आप पढ़ लीजिएगा, पीडीएफ आपको मिलेगा, उसमें आप पढ़ लीजिएगा। हम बढ़ते हैं अब दूसरी खबर पर, चूंकि खबरें ज़्यादा हैं इसलिए मैं सभी चीज़ों को नहीं पढ़ पाऊंगा, तो जो समझाने वाली चीज़ें हैं उसको हम समझने का प्रयास करें। फिर से अब देखिए इंडिया का मैप आप देख पा रहे होंगे। इंडिया के मैप को फिर से जब आप देख पा रहे हैं तो थोड़ा सा फिर से हम इसको थोड़ा सा जूम करते हैं और देखिए आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे तो ये रहा आपका कर्नाटका, ये रहा आपका महाराष्ट्र और यहाँ पे छोटा सा एक राज्य मिलेगा गोवा। और इस गोवा वाले मैप को भी अब थोड़ा सा ध्यान से देखिए, ये रहा आपका गोवा का मैप, इसको आप देख पा रहे होंगे तो ये रहा आपका गोवा। गोवा का देखिए जो ये साउथ डिस्ट्रिक्ट है, इसको आप ध्यान में रखिएगा, हम लोग इसको डिस्कस करेंगे। ये नॉर्थ गोवा है और यहीं पर एक आपका मरमू गाँव, यह जो है कि एक पोर्ट है। तो जो मरमू गांव पोर्ट है यहीं पे आप लिख रहे होंगे वास्को दा गामा, ये जो आपको लिखा हुआ है यहीं पर ये बंदरगाह है, इसी का हमें बार बार यूज करना है। तो ये मैप है, थोड़ा सा इसको हमें ध्यान देना है। और इसको और थोड़ा सा देखें तो आपका ये रहा आपका, ये देख लीजिए महाराष्ट्र है, इधर कर्नाटका है और ये देखिए आपका Vasco da Gama, Marmagao port है और बाकी सब चीज़ें हैं। यहाँ पर ये जो मैं आपको एक मैप दिखा रहा था, इसमें एक चीज़ और आप देखिए कि आपको पता है कि यह जो गुजरात का यहाँ से लेकर आप को पता है यहाँ से लेकर इस प्रकार कुछ आपका एक पश्चिमी घाट पर्वतीय क्षेत्र है। और ये जो पश्चिमी घाट पर्वतीय क्षेत्र है ये इंडिया के सबसे ज़्यादा इको सेंसिटिव जोन में से एक माना जाता है। यहाँ की जैव विविधता ज़्यादा है और साथ ही साथ इकोसिस्टम के पॉइंट ऑफ व्यू से इसका जो महत्व है काफ़ी ज़्यादा है। तो इसी से पूरा टॉपिक जुड़ा हुआ है। आइए मैं टेक्स्ट के माध्यम से आपको बढ़ गोवा या गोवा क्षेत्रफल के अनुसार भारत का सबसे छोटा राज्य है। इसका जो क्षेत्रफल है लगभग इतना है। गोवा पूरी दुनिया में अपने सुंदर जो समुद्री किनारे हैं उसके लिए प्रसिद्ध है और अपनी स्थापत्य के लिए जाना जाता है। यहाँ का जो समुद्र तट है लगभग 101 किलोमीटर लंबा है और इसी के कारण यहाँ पर कई जो है कि सुंदर बीचेस का विकास हुआ है और वहाँ पर जो सैलानी हैं हर साल आते हैं। पर्यटन यहाँ का जो है कि प्रमुख उद्योग है और पर्यटन के अलावा गोवा में लौह खनिज भी पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं, जिनका जो है कि निर्यात जापान और चीन जैसे देशों को किया जाता है। यह जो राज्य है इसकी जो लोकेशन है वह पश्चिमी घाट के जो इको सेंसिटिव एरिया है उसके अंतर्गत यह आता है और साथ ही साथ कोस्टल एरिया है। तो जब कोई एक ऐसा क्षेत्र जिसके एक तरफ क्या हो पश्चिमी घाट पर्वती का इकोसिस्टम जो क्षेत्र हो और जो कि काफ़ी पारिस्थितिकी दृष्टिकोण से काफ़ी संवेदनशील हो, और वहीं दूसरी तरफ से अगर देखें तो दूसरी तरफ से क्या हो, जो आपका कोस्टल एरिया। तो जब ऐसा कोई एक संगम होता है तो वहाँ का जो इकोसिस्टम होता है काफ़ी संवेदनशील होता है। आपने एक चीज़ नोट किया होगा, अगर भूकंप ऐसे क्षेत्रों में आता है या यहाँ पर कोई पर्यावरणीय चुनौती उत्पन्न होती है तो उसका समाधान जल्दी नहीं हो पाता, उससे होने वाले जो डिजास्टर्स हैं, जो आपदाएं हो, काफ़ी तीव्र होती हैं। खैर, पूरा टॉपिक हम समझने का प्रयास करते हैं। इस समय ये जो राज्य है इसी प्रकार की एक पर्यावरणीय चुनौती की वजह से चर्चा में बना हुआ है। यहाँ गोवा से कर्नाटक जाने वाले रेलवे ट्रैक को डबल किया जा रहा है, जिसका विरोध यहाँ के लोग कर रहे हैं। कर्नाटका गोवा से अगर देखेंगे तो फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ मैप, चीज़ों को और थोड़ा सा आप अच्छे तरीके से समझ लेंगे। अब देखिए, ये रहा आपका गोवा और ये रहा आपका कर्नाटका। तो यहाँ पर एक रेलवे ट्रैक का निर्माण किया जा रहा था और इसी का ये लोग क्या कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं। और विरोध इसलिए वजह से कर रहे हैं क्योंकि जो रेलवे ट्रैक है यह इस, इस पर क्या होगा कि इससे कोयले का क्या किया जाएगा, परिवहन किया जाएगा। तो कुल मिलाकर यह जो लोग हैं, जो रेलवे ट्रैक बनाया जा रहा है, यहाँ के लोग यहाँ विरोध कर रहे हैं और विरोध करने के लिए इन्होंने क्या किया है, रात में यह ट्रैक पर बैठ रहे हैं। रात में रेलवे ट्रैक पर इसलिए बैठ रहे हैं क्योंकि रात में यहाँ पर रेलवे ट्रैक का काम होता था और इस वजह से इन्होंने सोचा कि अगर हम रात में ही विरोध करेंगे तो काम नहीं हो पाएगा, इसीलिए लोग रात में विरोध कर रहे हैं। यह लोग जो है कि ये नाम जो लिखा हुआ है गोया नाट कोलसो नाका, अर्थात गोवा कोयला नहीं चाहता है। तो इसका हिंदी ये है कि गोवा कोयला नहीं चाहता है कि बैनर तले ये लोग विरोध कर रहे हैं। और विरोध इसलिए कर रहे हैं कि दक्षिणी गोवा जिले में 50 किलोमीटर दूर स्थित जो चंदोर ट्रैक है वहाँ पर क्या किया जा रहा है, रेलवे दोहरीकरण किया जा रहा है। अर्थात पहले से एक रेलवे की जो ट्रैक है वह बनी हुई थी और जो रेलवे की पहली ट्रैक बनी हुई थी उसी के पैरेलल क्या किया जा रहा है, नया ट्रैक बनाया जा रहा है। और इस ट्रैक से क्या किया जाएगा, जो कोयला है वह जो है कि भेजा जाएगा दूसरे राज्यों को। और आसान शब्दों में समझिए तो गोवा जो आपका यहाँ पर एक पोर्ट है जो हमने दिखाया मरमा गांव, यहाँ पर क्या किया जाएगा, बाहर से कोयला लाया जाएगा और यहाँ से कोयला को इस ट्रैक के माध्यम से कर्नाटका और अन्य जो राज्य हैं वहाँ तक पहुँचाया जाएगा। तो इसी के कारण लोग विरोध कर रहे हैं और विरोध को राजनीतिक समर्थन भी मिल रहा है और जब राजनीतिक समर्थन मिलेगा तो विरोध क्या होगा, बढ़ जाएगा। ये जो रेलवे रेलवे का जो दोहरीकरण का ही सिर्फ विरोध नहीं कर रहे हैं, ये इसके साथ साथ भगवान महावीर वन्य जीव अभ्यारण्य तथा राज्य की सीमा पर स्थित, अर्थात कर्नाटका से लगने वाले राज्य की सीमा पर स्थित जो एक राष्ट्रीय उद्यान है उसमें पेड़ों की कटाई का भी विरोध कर रहे हैं, क्योंकि इनका कहना है कि पश्चिमी घाट से गुजरने वाला यह ट्रैक कई प्रकार की पर्यावरणीय चुनौतियों को उत्पन्न करेगा और जब पेड़ों को काटा जाएगा, रेलवे ट्रैक का निर्माण किया जाएगा, तो यहाँ का इकोसिस्टम डैमेज होगा। इस रेलवे लाइन दोहरीकरण का उद्देश्य, जैसा कि हमने बताया, मार्मुगांव पोर्ट पर कोयला आयात करना और आयातित कोयले को रेलवे ट्रैक के माध्यम से कर्नाटक और अन्य राज्यों तक पहुंचाना है। आपको पता है कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और अन्य जो दक्षिणी राज्य हैं, यहाँ पर कई निजी और सरकारी स्टील प्लांट हैं और इन स्टील प्लांट में स्टील बनाने के लिए क्या किया जाता है, बड़ी मात्रा में कोयले की आवश्यकता होती है और इसी आवश्यकता को पूर्ति करने के लिए क्या किया जा, किया जा रहा है। अर्थात यहाँ पर क्या किया जाएगा कि गोवा को क्या किया जाए, कोयले का हब बनाया जाएगा जो कि आयातित कोयले का होगा और इस आयातित कोयले को फिर यहाँ से रेलवे ट्रैक के माध्यम से अन्य राज्यों तक भेजा जाएगा। यह जो पूरा कोयला हब बनाने का जो पूरा मोटो है, कॉन्सेप्ट है इसका गोवा को यह बनाने, इसका संबंध है सागरमाला परियोजना से। यह जो परियोजना है, आपको पता है कि सागरमाला का मतलब सागर से लगे हुए जो महत्वपूर्ण पोर्ट्स हैं उनको कनेक्ट करना है। तो यह क्या है, जो तट, जो कोस्टल एरिया है, तटीय राज्य हैं, इनके बंदरगाहों को उन्नत करने के लिए इनके जो कैचमेंट एरिया है, और कैचमेंट एरिया का मतलब होता है जो बंदरगाह से लगे वाले पीछे वाले क्षेत्र है, वहाँ पर परिवहन के साथ साथ अन्य प्रकार के आधारभूत संरचनाओं का निर्माण करना है। अर्थात सागरमाला परियोजना का कॉन्सेप्ट जो है, जो कोस्टल एरिया के जो पोर्ट है और वहाँ पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको डेवलप करना, जिससे अब पूरा ना सिर्फ वहाँ पे हाईवे का निर्माण हो सके, रेलवे ट्रैक का निर्माण हो सके, बल्कि वहाँ तक जो आवागमन है वो वाणिज्यिक चीज़ों का अधिक हो सके। इस परियोजना में गोवा को एक कोयला जो सागरमल, सागरमाला परियोजना है उसमें क्या किया गया है, गोवा को एक कोयला ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर के रूप में विकसित करने की बात की गई है और यहाँ से आयातित कोयले को आवश्यकता वाले राज्यों तक पहुंचाने की भी प्रावधान किया गया है और इसी के लिए क्या किया जा रहा है, ट्रैक बनाया जा रहा है। इसके लिए मोरमुगांव जो पोर्ट की कैपेसिटी है 2035 तक इक्यावन एम टी पी ए अर्थात मिलियन टन पर एनम करने का लक्ष्य किया गया है और इस लक्ष्य का मतलब है कि यहाँ पर बड़ी मात्रा में कोयला आएगा और इस कोयले को क्या किया जाएगा, फिर रेलवे और सड़क और आदि माध्यम से क्या किया जाएगा, दूसरे राज्यों को पहुंचाया जाएगा। और जब सेपरेट कोयला ट्रैक होगा तो इससे कोयले का जो आपूर्ति है वो तीव्र गति से सुनिश्चित हो सकेगी। और इसी के कारण ये लोग कह रहे हैं कि आने वाले समय में इस राज्य को तो कोई फायदा नहीं मिलने वाला है, हाँ यहाँ का जो पश्चिमी घाट से लगा वाला क्षेत्र है, जो मैरीन इकोसिस्टम वाला क्षेत्र है, वह भी क्या होगा, प्रभावित होगा। और एक चीज़ समझिए कि जब कोयले का कहीं परिवहन किया जाता है तो आपने देखा होगा कि कोयला क्या होता है कि उड़ता है, उसके जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, उसके जो कण होते हैं तीन से चार दिन हवा में रहते हैं।
और जब कोयला इतनी बड़ी मात्रा में आएगा कि अन्य राज्यों की आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके, तो इससे क्या होगा, हर जगह आपने देखा होगा कि ब्लैक कलर का कोयला की परत बन जाएगी और इसके वजह से क्या होगा, वहाँ का ग्राउंड वाटर, वहाँ का जो ओशन का जो पानी आता है, समुद्र का पानी होता है, सभी क्या होगा, डैमेज होगा। और इसी के कारण वो व्यापक रूप में इसका समझते हुए ये लोग इसका विरोध कर रहे हैं। अब हम बढ़ते हैं अपनी तीसरी खबर के ऊपर, जो कि कल किसी कारण से आप तक नहीं पहुंचाई गई थी, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं। मेरा प्रयास होगा कि अधिक से अधिक टॉपिक को अब कवर किया जाए। ऑस्ट्रिया पर हम बात करते हैं, यहाँ पर आतंकी हमला हुआ है। ऑस्ट्रिया मध्य यूरोप में स्थित एक स्थल अवरुद्ध देश है जिसकी राजधानी वियना है और देश का जो ज़्यादातर हिस्सा है वह आल्प्स पर्वत के अंतर्गत आता है। मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए आपको यूरोप का मैप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ से अगर आप ये जिब्राल्टर जलसंधि, यहाँ से स्पेन, फ्रांस, जर्मनी होते हुए जब आप यहाँ पर आएंगे तो थोड़ा सा और शायद हम बड़ा करें तो आपको दिख जाए, ये रहा आपका ऑस्ट्रिया। इसका हम एक अलग मैप भी देख लेते हैं। ये देखिए आपको यहाँ पे स्विट्जरलैंड, आल्प्स स्टेट दिखाए गए हैं और ये रहा आपका ऑस्ट्रिया। और इसको और थोड़ा सा देखिए तो ऑस्ट्रिया को देखेंगे, ये रहा आपका ऑस्ट्रिया। यहाँ पर देखेंगे तो आपको जर्मनी दिखाई देगा, लिechtenstein दिखाई देगा, स्विट्जरलैंड दिखाई देगा, इटली दिखाई देगा, स्लोवेनिया, हंगरी, स्लोवाकिया और चेक रिपब्लिक दिखाई देगा। तो अब इसकी जो लोकेशन है वो आप समझ चुके हैं। कुछ दिन पहले हमने देखा कि फ्रांस में जो है कि कई प्रकार की घटनाएं हुई और यूरोप में अब इस प्रकार की जो घटनाएं बढ़ रही हैं, इससे यूरोप के लोगों का मानना है आने वाले समय में वह जो है कि कुछ सख्त कदम उठा सकते हैं और सख्त कदम ये उठा सकते हैं कि जो वहाँ पर प्रवास होता है उसको रोकने के लिए अपने सरकारों पर दबाव बना सकते हैं। खैर उसको आगे समझेंगे। इसकी जो सीमाएं हैं जैसे कि लिखा हुआ है, ये आप पढ़ लीजिएगा। यह एक गणतांत्रिक देश है जिसका जो सबसे बड़ा शहर है वियना है और वियना में लगभग वन फोर्थ जनसंख्या पॉपुलेशन निवास करती है। समझिए जब इसी शहर पर क्या होगा, हमला होगा तो क्या होगा, लोगों के अंदर डर और भय बनेगा। जैसे आपने देखा था मुंबई अटैक हुआ, मुंबई अटैक क्यों किया गया, जिससे क्या हो, जो हमारे कैपिटल है, कौन सा कैपिटल, जो इकोनॉमी का कैपिटल है उसको जो है कि नुकसान पहुंचाया जा सके और इकोनॉमी को प्रभावित किया जा सके। ऐसे यहाँ पर जो मेजर सबसे बड़ा जो शहर है उसको प्रभावित करने का प्रयास किया है। यहाँ की कुल जो जनसंख्या लगभग 90 लाख है और यहाँ पर 57% जो लोग हैं ईसाई समुदाय से बिलोंग करते हैं। लगभग 23 से 24% लोग ऐसे हैं जो किसी भी धर्म से अपने आप को नहीं जोड़ते हैं और इस्लाम धर्म को मानने वाले लोगों की संख्या लगभग 8% है। ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में सोमवार को क्या हुआ था, कुल छह जगहों पर आतंकी हमले हुए थे जिसमें कई लोगों की मृत्यु हो गई। अब आंकड़ा मृत्यु का बढ़ भी गया है। वियना में एक जो है कि सिनोगॉन्ग यानी यहूदी उपासना गृह के पास ये हमला हुआ, पहला बड़ा हमला, और उसके बाद जो ओपेरा हाउस है उसके पास हमला हुआ और कुल छह जगहों पर हमले हुए। यहाँ के चांसलर सेबेस्टियन कुर्स ने कहा है कि हमलावर जो थे वो पेशेवर थे और अच्छी तरह से सशस्त्र थे। इसका मतलब यह है, वो यह बताना चाहते थे कि ये वेल प्लान्ड है। और इस्लामिक स्टेट जो है ना क्या किया है, वियना हमले की जिम्मेदारी ली है। और इस्लामिक स्टेट का जो एक हमलावर का जो जिसने हमला किया उसका वीडियो वायरल हुआ है और उसमें उसने क्या किया है कि जो इस्लामिक स्टेट के नेता अबू इब्राहिम अल हसमी अल कुरैशी के प्रति अपनी निष्ठा व्यक्त की है और उसमें यह बताया गया है कि आने वाले समय में इस प्रकार का अटैक हो सकता है। हमलावर के पास जो है कि उत्तरी मैसेडोनिया की नागरिकता थी और वह पहले भी गिरफ्तार किया जा चुका था, जबकि वह इस्लामिक स्टेट से जुड़ने के लिए सीरिया, सीरिया जा रहा था, तभी उसको पकड़ लिया गया था और उसे पेरोल पे छोड़ा गया था। अब जब देखिए ये सभी चीज़ें जब सामने आती हैं तो क्या होती है, कई प्रकार की चीज़ें आती हैं, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ यहाँ पर जो यहाँ के चांसलर हैं सेबेस्टियन कुर्स ने कहा कि हमारा दुश्मन इस्लामी आतंकवाद न सिर्फ दर्द और मौत देना चाहता है बल्कि हमारे समाज को विभाजित करना चाहता है। हम घृणा को इस तरह नहीं बढ़ने देंगे। हमें मालूम होना चाहिए कि हम मुसलमानों और ईसाइयों के बीच संघर्ष नहीं है, जैसा कि फ्रांस में एक रूप आपने देख लिया, वहाँ पर एक धारणा बनती जा रही थी। वहीं पर यह जो स्टेटमेंट है यह दिखाता है कि समाज को जोड़ने वाले लोग अगर समाज को जोड़ने का प्रयास करेंगे तो किसी एक वर्ग समुदाय के विषय में जो एक धारणा बना ली जाती है वो बनने से रोका जा सकता है। तो उन्होंने कहा कि यह मुसलमानों और ईसाइयों के बीच संघर्ष नहीं है और ना ही जो ऑस्ट्रिया और प्रवासियों के बीच का संघर्ष है। अर्थात उन्होंने इस चीज़ को भी रेखांकित किया कि वहाँ के लोगों की बड़ी डिमांड भले ही की जा रही हो कि जो वहाँ पर प्रवासी आ रहे हैं उनको रोका जाए, लेकिन उन्होंने इसके लिए कहा कि प्रवासियों और वहाँ के लोकल लोगों का कोई मुद्दा नहीं है। अब जैसा कि आपको पता है कोई भी हमला होता है तो वहाँ प्रतिक्रिया आती है। तो अमेरिकी जो राष्ट्रपति है डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने कहा कि हमारी संवेदनाएं लगातार आतंकी हमला झेल रहे यूरोप के लोगों के साथ हैं, बेगुनाह लोगों के खिलाफ ये हमले जो है कि बंद किए जाने चाहिए। अमेरिका जो है कि कट्टरवादी इस्लामी आतंकियों के खिलाफ इस जंग में अपने सहयोगियों और ऑस्ट्रिया, फ्रांस और पूरे यूरोप के साथ खड़ा है। वहीं भारत की तरफ से भी इस प्रकार की जो है कि संवेदना दी गई, जो कि आपकी स्क्रीन पर लिखी है, इसको आप पढ़ सकते हैं। और इसमें यही कहा गया है कि जो संकट की घड़ी है उसमें भारत जो है कि वहाँ के लोगों के साथ है। और लेकिन जो सबसे बड़ी चिंता है वो ये है कि यह कहा जा रहा है कि जो घटनाएं हैं वह प्रवासियों और शरणार्थियों के लिए आने वाले समय में एक चिंताजनक मुद्दा बना सकती हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thank you so much.